नमस्कार, बीसीएन न्यूज की स्पेशल रिपोर्ट में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की स्पेशल रिपोर्ट में हम जानेंगे दिल्ली में स्थित बेगमपुर में हुई नाबालिग लड़की की हत्या के बारे में। जी हाँ, बेगमपुर में हुई नाबालिग लड़की की हत्या के करीब 10 दिन हो गए हैं। कुछ दिन तक पूरे इलाकों को बैरिकेटिंग किया गया था और परिजनों से किसी को भी मिलने की इजाजत नहीं दी गई थी। यहाँ तक कि मीडिया को भी जाने की इजाजत नहीं थी। अब लगता है मामला शांत होते नजर आ रहा है। आपको बताते चले कि कई बार परिवार से मिलने के प्रयास के बाद आज राष्ट्रीय हिन्दू शक्ति संगठन के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष आर एस बाली व उनके कार्यकर्ताओं को मृतक लड़की के परिवार से मिलने दिया गया। परिवार से मिलने के बाद आर एस बाली ने उनको ढाढ़स बताया, साथ ही आज परिवार को मदद भी की। आपको बताते चले, परिवार आर्थिक रूप से कमजोर होने की वजह से कहीं न्याय मिलने के पहले ही पीछे न हट जाए, जिसकी वजह से आर एस बाली व उनके संगठन के कार्यकर्ता बार-बार परिवार से मिलने की कोशिश कर रहे थे। वहीं परिवार से मिलकर उन्होंने भरोसा दिलाया कि वह व उनका संगठन हर प्रकार की मदद करेगा। साथ ही मृतका की मां को सांत्वना देते हुए उन्होंने दोनों छोटे बच्चों की पढ़ाई लिखाई का खर्च उठाने की भी बात कही और जब तक परिवार को इंसाफ नहीं मिल जाता तब तक हर जरूरी मदद करने का भरोसा दिलाया। जब हमारे संवाददाता ब्रजेश कुमार ने वहां जाकर हालात का जायजा लिया तो लड़की की मां का कहना है कि पहले तो आरोपी लाइक खान ने मेरे घर आकर हम लोगों को अपनी अच्छी व मीठी मीठी बातों से अच्छे व्यवहार को दिखाया, जिसके वजह से हम लोग उसके झांसे में आ गए और वह अपने मंसूबों में कामयाब हो गया।
नमस्कार दोस्तों, BCN News 24 में आपका स्वागत है। मैं हूं ब्रजेश कुमार। आज ऐसी कहानी से आपको रूबरू कराऊंगा जिसको सुनकर आपकी रूह कांप उठेगी। बेगमपुर में ऐसी एक घटना हुई है। एक लड़का है जिसने लड़की के परिवार से रिलेशनशिप बनाए, यानी कि माँ बोला, लड़की की माँ को माँ बोला, परिवार से रिलेशन बनाए। परिवार को पता नहीं, पता ये था कि वो लड़का कहाँ का है, लेकिन उसको ये नहीं पता था कि परिवार कहाँ है, ना परिवार से चर्चा करिए। इस तरीके की बात यहाँ पे आई है। ये वारदातें जो देश में हो रही हैं, सरकार इस पे क्या कार्रवाई कर रही है ये तो नहीं पता, लेकिन दिल्ली में, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद अरविंद केजरीवाल जी कहते हैं कि गली गली में कैमरे लगे हुए हैं, लेकिन ये कैमरे कहाँ गए? इस घटना को अंजाम दे दिया गया, दस दिन हो गया, अभी तक रिपोर्ट नहीं मिली। पोस्टमार्टम जो रिपोर्ट है, हमारे साथ उनके परिवार वाले हैं। पहले मैं उनके परिवार वालों से बात करूंगा और उसके बाद जो संगठन के लोग दस दिन से मिलने आ रहे हैं फिर उनसे बात कराऊंगा। उन लोगों को ज़्यादा पता है क्योंकि वो प्रशासन से और डीसीपी से मिल के आए हैं, क्या कार्रवाई हो रही है, क्या कार्रवाई नहीं हो रही है, किस तरीके से कार्रवाई कर रहे हैं वो लोग, ये सारी जानकारी उनसे लेंगे। परिवार वाले से पहले बात, आ, आपका नाम क्या है?
कौशल कुमार।
कौशल, आप भाई हैं उनके?
हाँ।
कौशल, किस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया, पहले बताइए।
शुरू से ये बता रहा हूँ, करीब चार करीब चार बज रहा था उस टाइम आया था, तब मेरे पास नहीं आया था, करीब पाँच बज रहा था, तब छत पे थे हम तीनों। तो उसके बाद करीब छः बजे करीब वो वही देता मुझे, जाओ सब्ज़ी ले आओ, दो सौ रुपये देता मुझे। तो मैं चला जाता हूँ सब्ज़ी लेने के लिए। जब मैं वापस आता हूँ यानी घूम के आता हूँ तो थोड़ा टाइम लग जाता है मुझे, करीब आधा घंटा लग जाता है, काफ़ी दूर है दुकान। तो देखता हूँ तो मैं ताला बंद होता है। मैंने शायद नहीं तू कहाँ पर गई है, शायद के साथ चली गई हो। तो मैं वेट करता हूँ, मैं करीब आधा घंटा हो जाता, आठ बज जाता उस टाइम करीब। तो मैं फिर मैं मौसी के पास फ़ोन करता हूँ, मैंने बोला अभी नीतू कहाँ गई है, ताला लगा हुआ था। तो बोले थोड़ा वेट कर ले, मैं अभी आ रही हूँ। मैं ठीक है आ जाओ। तो पंद्रह मिनट छत पे हम वेट करते हैं काफ़ी, तो हम साढ़े आठ बजे ताला तोड़ते हैं। तो उस टाइम नीतू खून से लथपथ होती है अंदर वाले कमरे में।
मतलब घटना को अंजाम दे दिया उसने।
हाँ दे दिया था, और वो उसमें बिल्कुल यानी उसकी मृत्यु हो गई थी, हो जाती है वहाँ पर।
आपका कैसे उस लड़के से रिलेशन हुआ, कैसे वो आना जाना हुआ?
करीब जब चाचा मेरे बीमार पड़े थे तब से ही ज़्यादा कुछ हिल मिल गया था, यानी जैसे काफ़ी वो मरते मरते बच गए थे। तो कहीं भी हॉस्पिटल में ले जाना यानी कुछ उस टाइम, तो उस टाइम मैं गांव में भी चला गया था। फिर हाँ हेल्प की थी।
तो उसने अच्छी तरीके से आपकी हेल्प की थी। और आपकी फैमिली से क्या बोलता था वो?
तो हमारी जो मौसी हैं उन्हें मामी करके बोलता था, और जो चाचा जी हैं हमारे उन्हें पापा करके बोलता था। तो वो ये भी बेटा कर, हाँ हाँ हाँ, तो ये भी बेटा करके बोलते थे, बेटा मानते थे बड़ा करके, तो उन्हें ये विश्वास नहीं कि ये सब कर देगा।
मतलब घर के रिलेशन बना लिए थे उसने। मतलब वो बेटा आ, आ, मतलब आपके परिवार वाले बेटा मानते तो आप उसको दोस्त मानते थे। दोस्त के खंजे में उसने छुरा भोंका है, यही कहा जाएगा ना?
हाँ।
अच्छा अच्छा। तो अब क्या प्रशासन प्रशासन का रवैया क्या है, क्या कार्रवाई हो रही है?
अभी तो उसी टाइम था करीब जब हुआ था तभी थोड़ा ज़्यादा भीड़ भाड़ लगा था, बैरिकेड लगा रखे थे, तो हम मीडिया को आने जाने के से रोक दिया जा रहा था ना, तो कोई आता था तो मिलने भी नहीं दिया जा रहा था, उतना से वारी कर दिया करते थे। तो हम ही लोग जाते थे, जाने भी नहीं देते, कुछ अगर जरूरत पड़ती तो हमारे साथ पुलिस वाले जाते।
अच्छा, लड़के को पकड़ लिया?
हाँ लड़के को पकड़ लिया था।
आप लोग क्या मांग कर रहे
हम तो जहाँ तक की मांग कर रहे हैं उसे फांसी के फंदे तक पहुँचाया जाए।
हैं?
हाँ तो मेरी मांग तो यही है।
आपकी फैमिली की भी मांग?
हाँ मेरी फैमिली की भी मांग है यही है। हाँ।
अभी हम इनकी मदर से मिलवाते हैं। आपका नाम क्या है?
नमस्ते, हमारा नाम रानी है। हम सर, हम तो ड्यूटी थे, ड्यूटी से आए हैं।
आप ड्यूटी करती हैं?
हाँ।
काय में ड्यूटी करती हैं?
मतलब सैंडल बनते हैं उस कंपनी में ड्यूटी करते हाँ, ऐसी छोटे से कंपनी में ऐसी हेल्परी।
सैंडल वाली कंपनी में। कैसे आपको पता चला?
हम सर आए घर पर, हमारे लड़के ने फ़ोन किया कि मौसी का नाम नीतू पता नहीं कहाँ गई है। हमने कि तुमसे बोल के नहीं गई? कह रहे नहीं हमसे बोल के नहीं गई। तो हमने बेटा कहीं नहीं जाएगी, तो बोल के जाती है वो जब भी जाती नहीं, कहीं नहीं जाती है। तो हमने जब ताला लगा मौसी, तो हमने चल थोड़ी देर वेट कर, हम अभी आ रहे हैं। तो सर का नाम है साढ़े आठ बजे, मतलब आठ बजे, आठ बजे के बाद ही आए हैं। फिर दस पंद्रह मिनट मैंने वेट किया, छत पे बैठ गए। फिर साढ़े आठ बजे हमने पता नहीं है अब तक, चल पहले ताला तोड़ो उसके बाद देखते हैं। ताला तोड़ा तो देखा मेरी लली में कुछ भी नहीं था। लली मेरी मार के हथौड़ा से पूरा सिर फाड़ दिया था, मांस अलग निकला पड़ा था मेरे बाबू के। इतनी बेरहमी से देख के तो मेरे तो एक फिर हॉस्पिटल लेके गए, पड़ोस की कार का नाम गाड़ी लेके हॉस्पिटल लेके गए। हॉस्पिटल में घर पे ही ख़त्म हो गई तो मेरे लिए हॉस्पिटल में क्या कर दी जाएगी।
तो हॉस्पिटल ने मना कर दिया, फिर पुलिस को कैसे पता चला?
मना कर दिया उन्होंने, वो ख़त्म हो गया। उधर ही से पता चला सर।
वहीं
उधर से ही पता
हाँ
से कार्रवाई की।
चला। तो पुलिस ने उसको पकड़ लिया। आप लोग क्या मांग कर रहे हैं?
हम फांसी की मांग कर रहे हैं।
अच्छा, दस दिन हो गए इस मामले में।
दस दिन हो गए हैं, उसे फांसी लगना चाहिए, जल्द से जल्द लगना चाहिए सर।
अच्छा, आपको वो माँ बोलता था तो कितना दुख आपको हो रहा है कि बेटा बन के उसने इस घटना को अंजाम
सर मैं क्या अपने दुख ही बताएँ, मैं तो दुख के मुझे भी मार जाता वो।
दिया। तमाम लोग हमारे साथ यहाँ पे आए हुए हैं। पहले तो हम यहाँ के जो सर आपका नाम क्या है?
मेरा नाम धर्मेंद्र कुमार है।
धर्मेंद्र जी, क्या कहेंगे इस घटना?
नहीं तो लव जिहाद का मामला तो है ही है सर। लव जिहाद का ही मामला है क्योंकि इसमें छिपाया गया है। और हम तो अपने सोसाइटी के तरफ से भी यही मांग करते हैं कि इस फांसी से कम मंजूर ही नहीं है। और सरकार से मांग है कि इनको आर्थिक मदद किया जाए, जो भी सरकार की तरफ से हो। तो हर जगह मदद हो रही है, इतनी दलित परिवार से बिलोंग करते हैं तो इनको तो सहायता मिलनी ही चाहिए।
अच्छा, दोबारा से माँ के पास जाऊँगा। आपको लगता था क्या कि उस लड़के के अंदर आपकी बेटी के लिए कुछ गलत आँखों से कुछ
सर मुझे कुछ नहीं पता चला था, कभी कुछ नहीं पता, कभी नहीं।
कभी ऐसा कुछ आपकी बेटी ने बताया?
जब ही बता, जब हाल जब स्कूल में गए थे वो, उसी दिन स्कूल गए थे, जब बता रही थी मम्मी इसने लायक नहीं देख क्या क्या किया। तो हमने कि बेटा का मेरे से पूछे मम्मी हैंड फिर है तुम्हारा फ़ोन? हमने कि हाँ बेटा। ए, मम्मी शाम को आओगे जब हम बताएंगे। शाम को तो आए तो मेरे लड़की को कुछ था ही नहीं।
मतलब उसने पहले ही बेटी को ख़त्म कर दिया।
पहले ही बेटी को हमारी को ख़त्म कर दिया, जो कुछ बोल पाती वो।
आपने सुना किस तरीके से दर्दनाक इस घटना को उसने अंजाम दिया। हथौड़े से सर में वार किया और कितने वार किए होंगे, क्योंकि माँ सर का सारा निकल गया था। लड़की मर चुकी थी, क्योंकि लड़की अपने परिवार वालों को ये बताने वाली थी कि ये लड़का मेरे साथ किस तरीके से बातें कर रहा है। तमाम ऐसी चर्चाएं हैं। मैं सबसे पहले इस घर की स्थिति बता दूं कि ये घर किस तरीके से है। ये घर है, ना ही इस पर प्लस्तर है और ये मुझे लग रहा है कि अभी कुछ दिन पहले ही इन लोगों ने बनवाया है। माँ फैक्ट्री में काम करती है, परिवार भी काम करता है और बड़ी गरीब से भी गरीब गरीब इनकी स्थिति है। मैं थोड़ा सा और आगे आकर दिखा देता हूँ कि किस तरीके से इनका घर है। ये इनका घर है और मैं कैमरामैन से कहूँगा थोड़ा सा आप अंदर दिखा दीजिए प्लीज़ थोड़ा सा कि किस तरीके से इनका घर है। घर में कुछ भी नहीं मिलेगा आपको। जिस तरीके से एक बाहर से परिवार आकर शहर में रहता है और काम करने के लिए आता है, इस तरीके की यहाँ पर स्थिति है। आप देख सकते हैं घर में भी पलस्तर नहीं है, एक झोपड़ी ही हम इसको कहेंगे, महल नहीं कहेंगे, झोपड़ी ही कहेंगे। इस तरीके की यहाँ पर स्थिति है। और ये जो घटना है, बार बार इस देश में ऐसी घटनाएं हो रही हैं, लेकिन सरकार किस तरीके का कानून बना रही है ये तो हमें नहीं पता। सरकार सिर्फ सिर्फ अपनी वोटिंग और अपनी पार्टी के बारे में चर्चा करती है। हमारे साथ राष्ट्रीय हिंदू शक्ति संगठन के तमाम लोग हैं जो दस दिन से यहाँ पे आ रहे हैं। राष्ट्रीय हिन्दू शक्ति संगठन के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष बाली जी हैं। बाली जी, आप जिस दिन यहाँ पे आए, कैसे आपको ये पता चला, फिर आप डीसीपी से मिले?
मैं डीसीपी साहब से तो इसीलिए मेन मिला था कि ये प्रधान जी है यहाँ के, इनके इसी एरिए के, तो इनको उन्होंने हरासमेंट कर रखा था, सुबह से बिठा रखा था। तो मुझे यही पता चला कि उनको बिठा रखा दो तीन बंदों को, इनके फ़ोन भी लेके उन्होंने स्विच ऑफ कर रखे थे। मैं तो इसलिए गया था, डीसीपी साहब को कहा, उनका ठीक है जी, उन्होंने उसी टाइम एसएचओ को फ़ोन किया कि इनको छोड़ दिया जाए।
अच्छा, आपने बताया कि हम यहाँ आना चाहते थे पहले, लेकिन यहाँ पे इस तरीके से कर्फ्यू टाइप का लगा रखा था, प्रशासन बहुत थी, क्या लगता है कितनी प्रशासन हो गई?
उस टाइम मेरे ख्याल एक हज़ार के आसपास पुलिस वाला होगा, चारों तरफ बैरियर लगा रखे थे।
फिर आपने सोचा डीसीपी साहब से मिलते?
हाँ, डीसी हमारे जो नेशनल के अध्यक्ष जी है सरिता अरोड़ा जी, वो उनको भेज दिया था हमने कल, कहते एक को चलो वो आ गई थी तो बाकी हमें नहीं आने दिया। हम फिर डीसीपी साहब उन्होंने कहा ठीक कार्रवाई हो रही है, करेंगे, अरेस्ट कर लिया, बाकी दो चार दिन रुको, जो स्थिति होगी बताएंगे।
डीसीपी साहब ने क्या बोला आपसे? अच्छा, बीच में एक मोड़ आया था कि आप बता रहे थे कि डीसीपी साहब हम दूसरे दिन मिलने गए तो चेंज हो गए थे।
हम तीसरे दिन गए फिर, तो गेट पे वो पहले वाले डीसीपी साहब उस दिन वाले मिल गए हमें, गाड़ी में जा रहे थे तो मेरे को देख के रुक गए वो। कहते, मैं कहा जी ऐसे, कहते सॉरी मेरी तो ट्रांसफ़र हो गई है शाम की, तो मैं तो जा रहा हूँ। मैं कहती कब जाओ? कहते मैं तो आ गया चार्ज दे के। कहते आप ऊपर चले जाओ, नए डीसीपी साहब आए हैं, उनसे मिल लो। फिर हम उनसे मिले जाके, उन्होंने भी हमें पूरी तसल्ली दी कि कोई ऐसी बात नहीं, दो तीन दिन रुक जाओ, कि मैंने नया चार्ज लिया। फिर जैसे
बाली जी, आप लगातार परिवार से मिलने आ रहे हो, देख रहे हो कि कितनी पीड़िता में है परिवार, ठीक है ना, तो किस तरीके से आप इनकी हेल्प कर रहे हैं और क्या मांग आप सरकार से कर रहे हैं, प्रशासन से कर रहे हैं, खासकर दिल्ली सरकार से, क्योंकि दिल्ली की सरकार इधर है।
देखिए ऐसे है, जड़ कहीं और है, हम पकड़ रहे हैं किसी और को। जड़ है केजरीवाल, आम आदमी पार्टी जो है जड़ ये है। जब से ये आई है ये ऐसे कांड होने लगे हैं। कोई मोहम्मडन मर जाता, आतंकवादी इनका मर जाता तो उनको एक एक करोड़ रुपया देने जाते यूपी तक, जब बाहर भी। दस दिन हो गए आज तक इनका एक भी कोई विधायक, कोई अपने काउंसलर, कोई इनका मेंबर, इनका आम कोई कार्यकर्ता खबर लेने नहीं आया। तो ये जड़ वहाँ पे है। और जब से ये आए हैं हिंदुओं को तो इन्होंने ख़त्म कर, करने की सोची हुई है।
कहीं ना कहीं आप ये कहना चाहते हैं कि केंद्र सरकार के अंडर में पुलिस है तो पुलिस ठीक ठाक काम कर रही है, कार्रवाई चल रही है।
मेरे साथ देखो उसको अरेस्ट करना था पुलिस ने, एफआईआर उन्होंने कर दिया है, जो कुछ हुआ वो उसमें लिखा हुआ पड़ी। आगे अब कोर्ट का काम है, कोर्ट के हम पैर, कोर्ट में हम पैरवाई करेंगे अच्छी तरह।
तो आपने वकील ढूंढ लिया है?
मैं है अपने वकील। हाँ।
अच्छा, आप किस तरीके से मदद इनकी करें?
देखो, एक तो मैं इनके बच्चों को हमने पढ़ाना है, वो अच्छा पढ़ाएंगे हम, इनको कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। मेन बच्चों को बाद में ऐसी परिस्थिति में होता है कि अब पढ़ेंगे कैसे, वो हम पढ़ाएंगे, हमारे संस्था ने हमें बात कर ली है, इनको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी जिन्होंने कमाना खाना खुद ही है अपना।
फिर भी आपकी तरफ से कोई मांग उसके लिए?
वो तो इसके केजरीवाल सरकार को तो मांग करने का ही नहीं फायदा, मैं तो कर ही नहीं रहा उससे मांग, उससे मांग करने का कोई फायदा नहीं है। ऐसे जालमों को आगे फरियाद कौन, कौन करेगा? और मरना है। या तो मेरे को एक, एक दिखा दो, छः साल में, छः साल हो गए सरकार को, किसी हिंदू की इन्होंने हेल्प की हो।
अच्छा बाली जी, आप जब भी कार्यक्रम करते और शायद इस पर तैयारी भी हो गई है, लेकिन जो ये घटना हुई है, बे, बेटी की माँ को माँ बोलता है वो, एक तरीके से भाई नहीं अपनी बहन को बहन ही कहेंगे हम, लेकिन उसने लविंग की स्टोरी यहाँ पर खड़ी कर दी, बेटी नहीं मानी, उसने कहा आप हमारे घर में आने जाने लगे हो, भाई हो आप हमारे, लेकिन वो नहीं मानी तो उसने हथौड़े से उसकी उसको मौत के घाट उतार दिया। तो किस क्या संदेश आपकी तरफ से तमाम लोगों को रहेगा, देशवासियों को रहेगा, क्योंकि इस तरह की घटना हुई है?
अगर केजरीवाल सरकार, झाड़ू वाली सरकार पे आप विश्वास रखो, हमारे ऊपर सरकार है कुछ नहीं है, सरकार है उनकी। जो मुआवजे, जो प्लॉट, जो मदनपुर खादर जाके देखो रोहिंग्या कितने, पूरी कॉलोनी बसा दी है, पूरी कॉलोनी बसा दी है।
जी जी ठीक है। रवि जी, आप क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, भाई साहब ने जैसे कहा कि केजरीवाल सरकार से हमें कोई उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, यही मेरा कहना है कि हम उनकी बात ही नहीं कर रहे, लेकिन हम बात कर रहे हैं हमारे जो हिंदू संगठन है और क्योंकि अब जो घटना हो चुकी है उसे तो वापस नहीं मोड़ा जा सकता, लेकिन अब रह गया है परिवार जो कि बहुत ही आर्थिक स्थिति इनकी ख़राब है, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हमारा संगठन क्या कर रहा है ये हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, और हम आगे तक क्या करेंगे वो भाई साहब ने बताया, इससे भी ज़्यादा कुछ होगा हम वो भी करेंगे, क्योंकि हमारा संगठन हमेशा सबसे इन चीज़ों से अलग चलता है। हम जो जड़ जड़ के मुद्दे हैं ना, ज़मीनी मुद्दे हैं, उन पे हम चलते हैं। तो मैं हमारे जितने भी हिंदू संगठन आ रहे हैं या यहाँ आए थे, मेरा उनसे रिक्वेस्ट है कि वो ना आएँ, और आएँ तो कुछ आर्थिक हेल्प इनकी करें आके, चाहे वो कपिल मिश्रा जी हों चाहे कोई भी हों। मेरा उनसे भी संदेश है, मैंने उन्हें एक लाइन टैग भी की थी फेसबुक पे, रिंकू शर्मा के यहाँ जो भी दिया गया है बहुत अच्छी बात है, लेकिन यहाँ सिलेक्टिव नहीं होना चाहिए। ये परिवार अति दयनीय स्थिति में जी रहा है। यहाँ के प्रधान जी के द्वारा मालूम पड़ा कि यहाँ पे इनके घर ये आठ महीने बिना बिजली के रहे हैं, जो हम शायद एक घंटे नहीं रहते, हमारे घर में इन्वर्टर हर चीज़ की सुविधाएं हम ले रहे हैं। ये भी इंसान है, हमारी तरह है, हम में और इनमें कोई फ़र्क नहीं है, और जो हमसे बड़े हैं, जो नेता हैं, जो इनकी वजह से बने हैं, उनमें फ़र्क नहीं है। तो हमारे हिंदू संगठनों को कम से कम चाहिए, क्योंकि हम विश्वास और भरोसा हिंदू पे ही कर सकते हैं। तो वो कम से कम अपनी राजनीति को अलग रखते हुए, दूर रखते हुए यहाँ आएँ, इनकी हेल्प करें जो भी हो सकती हो।
रविंद्र जी, दिल्ली सरकार ये कहती है कि गली गली में हमारे कैमरे लगे हुए हैं, एक बात ये हो गई। केंद्र सरकार के जब ये घटना होती है तो केंद्र सरकार के ऊपर ये झोपड़ा थोपते हैं दिल्ली सरकार के, उनके अंडर में पुलिस है। पुलिस का रवैया आप बता रहे हैं कि बिल्कुल सही है, कार्रवाई स्टार्ट कर दी है, लेकिन हम जो मांग कर रहे हैं वो हमारी मांग अलग है और हम कोर्ट के थ्रू लड़ेंगे, ये आपके दिल्ली सर, दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष आर एस बाली जी ने बोला है। आप क्या कहेंगे, दिल्ली सरकार को कहीं ना कहीं इसमें कमी है, क्योंकि अभी तक आप बता रहे हैं कि यहाँ तो एक विधायक भी नहीं आया अभी तक आम आदमी पार्टी के।
देखिए, ऐसा है दिल्ली सरकार की इसमें कितनी कमी है ये आपको जग जाहिर है। जग जाहिर कैसे है कि उनका एक बयान तक इस घटना पर नहीं आया।
काउंसलर हमें जैसे मालूम पड़ा, काउंसलर और एमएलए दोनों आम आदमी पार्टी के हैं, कोई भी इनके घर नहीं आया है, इनकी किसी भी तरीके से कोई मदद नहीं करी गई है। तो क्या उनका सरकार, क्या इन्होंने वोट नहीं दिया होगा? और नहीं भी दिया होगा तो उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है, उनका अधिकार बनता है, उनका इनका अधिकार बनता है उस सरकार के ऊपर, लेकिन वो अपना फर्ज नहीं निभा।
तो कहीं ना कहीं ये जो कहीं ना कहीं ये रवैया जो आपको देखने को मिल रहा है कि कोई यहाँ पे नहीं आया, तो क्या लगता है सरकार की क्या रणनीति?
सरकार की रणनीति बिल्कुल सीधी है, जो दो बातों में ख़त्म होती है, जिसकी वो हेल्प करते हैं पूरी तरह से, तन मन धन से सरकार उनके लिए लगी हुई है। उसको कुछ कुछ लालच दे दिए गए हैं, बिजली का, पानी का, बसों का। उस लालच में हमारा हिंदू फंस के, गरीब हिंदू फंस के उनको वोट दे रहा है। उन्होंने गरीब, जैसे यूपी में हुआ करता था मुस्लिम यादव कॉम्बिनेशन, वैसे उन्होंने यहाँ पे जो है ना मुस्लिम और गरीब कॉम्बिनेशन बनाया है, जिससे वो जीत रहे हैं। और गरीबों को अब इस चीज़ पे सोचना पड़ेगा कि मरना है, अरे मरने से अच्छा है ना, समझे, मरने से अच्छा है कि मार दो, और उनकी हेल्प लेने से अच्छा है कि अपना खुद मजदूरी कर लो, लेकिन उन्हें वोट मत दो। जितना उन्हें मजबूत करोगे उतने आप कमज़ोर होते जाओगे।
लेकिन रविंद्र जी, सरकार के लिए क्या हिंदू, क्या मुस्लिम, क्या सिख, ईसाई, इसमें कोई मतलब नहीं, सभी के वोट उनको मिल रहे हैं, सभी के बराबर बारे में छोड़ना।
वोट सबने दिए हैं, ये हमारा भी कहना है। जब आम आदमी पार्टी सत्ता में आई थी, शायद हम लोग भी बदलाव चाहते थे, हम बीजेपी को सपोर्ट करते थे, लेकिन हमने उन्हें वोट दिया कि नहीं यार इनको मौका मिलना चाहिए। ये जितनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं ईमानदारी की, बसों में चलेंगे, गाड़ी नहीं लेंगे, बंगलों में नहीं लेंगे, बंगले नहीं लेंगे, उनको छोड़ो, उनके जो कार्यकर्ता हैं वो बंगले ले रहे हैं, वो मज़े ले रहे हैं। हर कार्यकर्ता को अपने काम मिल रहा है उनके। वो अगर ऊपर से अगर वो मुस्लिम है तो उसे आइडेंटिटी भी मिल रही है, उसे मकान भी मिल रहा है, उसे काम भी मिल रहा है। आम आदमी पार्टी पूरी तरह से मुसलमान पार्टी बन चुकी है। दिल्ली में आज से पाँच साल पहले चौरासी के बाद कभी कोई दंगा नहीं हुआ था। आज तक का इतिहास था दिल्ली में कभी दंगे नहीं होते थे। केजरीवाल सरकार आने के बाद दिल्ली को इतने बड़े तोहफे में दो दंगे मिल चुके हैं। अगर आप उस एरिया में जाएंगे तो वहाँ की हमारे जो हिंदू परिवार हैं वो आज तक रोते हैं। चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह साल के बच्चों को आठ आठ टुकड़े करके आग में झोंक दिया गया इस सरकार की तरफ से। उनके खिलाफ कभी कोई बयान नहीं आया।
तो आप क्या कहें दिल्ली सरकार के लिए अभी क्या कहेंगे, इस परिवार के लिए क्या कहेंगे?
सबसे पहले अगर उनके अंदर थोड़ी सी भी शर्म बची है तो उनका कोई भी नुमाइंदा यहाँ आए और इस परिवार की मदद करे। कानून पुलिस अपना काम कर रही है, हम ये नहीं कह रहे कि सरकार उसके लिए कुछ अलग करे। हाँ, फास्ट ट्रैक की मांग भी हम उस सरकार से करते हैं, उन्हें ये सब करना चाहिए जो कि इस परिवार का अधिकार और हक बनता है, खैरात नहीं है।
तो आपने तमाम लोगों की चर्चाएं सुनी और फैमिली से भी हमने मिलवाया है जिस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया। ये घटना आप भी सुनकर और उस समय अगर आप यहाँ आते तो आपकी भी रूह काँप उठी थी और उनकी माँ के अगर आंसू आप देखेंगे तो शायद आपको रोना आ जाएगा। हम ये चाहते हैं कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इस परिवार को जल्दी से जल्दी न्याय मिले, क्योंकि इस मामले को किस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया ये आप जान चुके हैं उनके परिवार से। BCN news 24 के लिए ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट। धन्यवाद।
उसने मेरी बेटी को अकेला पाकर उससे शादी की बात कही। मेरी बेटी के मना करने पर हथौड़े से बार कर उसको मार दिया गया। मेरी सरकार से मांग है ऐसे आरोपी जो इंसानों के भेस में छुपे भेड़िया है, ऐसे इंसानों को फांसी होनी चाहिए, जिससे दूसरों को भी सबक मिले और वह ऐसे अपराध करने से पहले सौ बार सोचे। INBCN NEWS के लिए दिल्ली से ब्रिजेश कुमार की रिपोर्ट। तो आज की स्पेशल रिपोर्ट में वक्त चला यही रुकने का। ताज़ा खबरें देखने के लिए आप देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।